ये एल एन टी कंपनी का cx2000 मॉडल का VFD है। चलो हम शुरू करते हैं। हम लोग बेसिक प्रोग्रामिंग जब हम लोग VFD में करते हैं, फिर हम लोग को क्या-क्या इसमें देखना पड़ता है, हम लोग शुरू करते हैं। पहला है एक्स ए सी सी। जब हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे तो उसमें ए सी सी बोल के एक कोड आएगा। ए सी सी का मतलब क्या है? Acceleration time. ए सी सी का काम क्या है? Acceleration time. Acceleration time बोलेगा तो जब VFD को ज़ीरो फ्रीक्वेंसी से लेके 50 हर्ट्ज तक जाने के लिए जितना टाइम लगता है वो इसमें हम लोग सेट करते हैं। दूसरा क्या है? De acceleration time. De acceleration time बोलेगा तो 50 हर्ट्ज से ज़ीरो हर्ट्ज में आने के लिए कितना टाइम लगता है, कितना टाइम हम लोग को चाहिए, वो टाइम हम लोग डाल सकते हैं 50 हर्ट्ज से लेके ज़ीरो हर्ट्ज तक लेके आने के लिए। तो ये डिक्लेरेशन टाइम हो गया, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्या है? एफ फोर। जब हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे हम लोग क्या करते हैं, स्टॉप मोड सिलेक्शन करते हैं एफ फोर प्रोग्रामिंग में। एफ फोर प्रोग्रामिंग में यदि हम लोग ज़ीरो डालेंगे तो ये क्या है, स्टॉप मोड। ये स्टॉप मोड कितना है, चार ऑप्शन है स्टॉप मोड का। मतलब VFD को हम लोग कैसे स्टॉप करा सकते हैं, ये चार मोड से हम लोग स्टॉप कराते हैं। वो प्रोग्रामिंग कहाँ होता है, एफ फोर में। एफ फोर में यदि हम लोग ज़ीरो डालेंगे तो ज़ीरो डाल के ओके करेंगे तो इसका काम क्या हो जाएगा, डिक्लेरेशन टाइम टू स्टॉप। मतलब VFD क्या होगा, जब हम लोग को डिक्लेरेशन टाइम डाला रहता है ये टाइम से VFD बंद होएगा, ठीक है। यदि एफ फोर में एक डालेंगे तो डीसी ब्रेक टू स्टॉप, यदि एक डालेंगे तो VFD स्टॉप होएगा तो VFD क्या करेगा, डीसी वोल्टेज मोटर को भेजेगा वो कंप्लीट ऑफ करने के लिए। कंप्लीट ऑफ करने के लिए क्या करेगा, डीसी वोल्टेज भेजेगा। ये मतलब कहाँ यूज़ करते हैं, ये जब आ, ऐसा डर रहता है कि मोटर यदि उल्टा घूम जाएगा, रिवर्स घूमेगा, उसका प्रोटेक्शन के लिए हम लोग ये यूज़ करते हैं, ये वाला ब्रेक यूज़ करते हैं। यदि एफ फोर में टू डालेंगे तो टू का मतलब क्या है, फ्री रन टू स्टॉप। इस, इसमें क्या होता है, जब ये टू डालेंगे तो free run to stop, motor घूमता रहेगा, जब मोटर में लोड आएगा फिर ये बंद हो जाएगा। तो एफ फोर में तीन डालेंगे तो पावर ब्रेकिंग स्टॉप, यदि उसमें पावर रेसिस्टेंस नहीं लगाया हुआ है तब हम लोग ये वाला ऑप्शन यूज़ करते हैं।
अभी दूसरा क्या है, F twenty one. F twenty one हम लोग किसके लिए प्रोग्रामिंग करते हैं, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के लिए। जब एफ ट्वेंटी वन सिलेक्शन करेंगे तो एफ ट्वेंटी वन में हम लोग fifty hertz to sixty hertz तक हम लोग अपना आर पी एम बढ़ा सकते हैं। तो इसमें हम लोग मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितना रखेंगे वो हम लोग सेट करेंगे। इसमें क्या है, एफ ट्वेंटी टू का प्रोग्रामिंग बेस फ्रीक्वेंसी। जब हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे VFD में तो मोटर में जो फ्रीक्वेंसी लिखा रहता है वो इसमें हम लोग डालेंगे। F twenty three, F twenty three का मतलब क्या है, लोअर फ्रीक्वेंसी। इसमें क्या है, start frequency no output. F twenty three का मतलब क्या है, लोअर फ्रीक्वेंसी हम लोग सेट करेंगे, मतलब हम लोग का मोटर इतना फ्रीक्वेंसी रहेगा तो चालू होने हो जाने का। जैसा हम लोग लोअर फिर देखें twenty four F twenty four में क्या है, frequency high and low limit enable. यदि हम लोग एफ ट्वेंटी में जाके उसको ज़ीरो, इसमें दो रहता है ज़ीरो और वन, यदि हम लोग एफ ट्वेंटी फोर में ज़ीरो डालेंगे तो ये दोनों काम नहीं करेगा, ये दोनों काम नहीं करेगा, ये डिसेबल रहेगा। यदि हम लोग एफ ट्वेंटी फोर में वन डालेंगे तो ये दोनों इनेबल हो जाएगा, फिर ये दोनों लिमिट काम करेगा, ये दोनों लिमिट ये लिमिट को कंट्रोल करेगा। अभी जो हम लोग इसमें डालेंगे high limit frequency, low limit frequency, तो इसका हिसाब से फिर VFD मोटर को चलाएगा। अभी क्या है दूसरा, F twenty seven. F twenty seven क्या है, टॉर्क बूस्ट सिलेक्शन। मतलब हम लोग जब मोटर को टॉर्क देंगे तो दो, दो इसमें, इसमें पॉइंट है, देख सकते हैं, एक ज़ीरो सेलेक्ट कर सकते हैं, एक वन सेलेक्ट करते हैं। तो एफ ट्वेंटी सेवन में यदि हम लोग ज़ीरो सेलेक्ट करेंगे टॉर्क के लिए तो ये मैनुअल टॉर्क बूस्ट रहेगा। तो हम लोग उसमें सेट करते हैं मैनुअल टॉर्क बूस्ट कितना रखना है, कम से कम ही रखते हैं, ज़्यादा नहीं रखते हैं। तो ज़ीरो रखेंगे तो मैनुअल टॉर्क बूस्ट आएगा, यदि वन रखेंगे तो ऑटो टॉर्क बूस्ट, मतलब लोड का हिसाब से ये ऑटोमेटिक VFD मोटर को चालू करेगा। अभी क्या है F twenty eight. F twenty eight का मतलब क्या है, फॉरवर्ड टॉर्क बूस्ट। अब एफ ट्वेंटी एट और एफ ट्वेंटी नाइन, अभी इसमें क्या है, एफ ट्वेंटी सेवन में ज़ीरो डालेगा तो ये दोनों काम करेगा, फॉरवर्ड टॉर्क और रिवर्स टॉर्क।
फिर हम लोग दोनों में सेटिंग कर सकते हैं। यदि ये एफ ट्वेंटी सेवन में वन रहेगा तो फिर ये दोनों डिसेबल रहेगा, ये दोनों काम नहीं करेगा, फिर वी एफ डी अपना automatic torque boost. F seventy two, F seventy two programming जब हम लोग को हम लोग दो लोड में चला सकते हैं, एक हैवी ड्यूटी लोड में, एक नॉर्मल ड्यूटी लोड में, दो लो, दो लोड सिलेक्शन में हम लोग चला सकते हैं। यदि ज़ीरो डालेंगे तो एफ सेवेंटी टू में ज़ीरो डालेंगे तो ये हैवी ड्यूटी लोड में चलेगा। हैवी ड्यूटी लोड में जहाँ कांस्टेंट आरपीएम देना चाहिए, जहाँ कांस्टेंट लोड रहता है उसमें हम लोग ज़ीरो सिलेक्शन करते हैं। जैसा क्रेन हो गया, कन्वेयर हो गया, इसमें कांस्टेंट रहता है, इसके लिए हम लोग ज़ीरो सेट करते हैं। वन वहाँ सेट करते हैं जहाँ normal duty, normal duty normal चीज़ चलाना, जैसे फैन हो गया, ब्लोअर हो गया। अभी दूसरा है इधर एच थर्टी, दूसरा प्रोग्रामिंग एच थर्टी का। एच थर्टी में मोटर का जो नेम प्लेट में किलोवाट लिखा रहता है वो इसमें हम लोग एंट्री करेंगे। H thirty one, H thirty one का मतलब क्या है? एच थर्टी वन का मतलब है मोटर पोल। नेम प्लेट में पोल लिखा रहता है, दो पोल, तीन पोल, चार पोल, वो इसमें हम लोग सेट डालेंगे। H thirty three, H thirty three में मोटर कितना एम्पियर का, कितना करंट का है वो हम लोग डालेंगे इसमें। एच फोर्टी, एच फोर्टी में कंट्रोल मोड, एच फोर्टी बहुत इम्पोर्टेंट प्रोग्रामिंग है। एच फोर्टी सिलेक्शन करेंगे तो यहाँ तीन सिलेक्शन आता है। एच फोर्टी में कंट्रोल मोड ज़ीरो डालेंगे तो V by F control general purpose के लिए जो यूज़ करते हैं हम लोग मोटर वोटर चलाने के लिए, उसके लिए हम लोग जनरल पर्पज़ का यूज़ करते हैं। इसमें ज़ीरो डालते हैं। जब स्लिप कंपनसेशन जो मोड है, स्लिप कंपनसेशन बोलेगा तो यदि स्पीड नीचे ऊपर होता है तो इसको इसमें हम लोग वन डालेंगे तो वो स्पीड को कांस्टेंट रह, रखता है। ये इसमें हम लोग सिलेक्ट सिलेक्शन करेंगे तो। और यदि इसमें तीन डालेंगे तो एच फोर्टी में तीन तीन डालेंगे तो ये सेंसरलेस वेक्टर कंट्रोल में प्रोग्रामिंग हो जाता है। इसका जो रहता है हाई एक्यूरेसी स्पीड रहता है, इसका स्पीड एकदम एक्यूरेसी रहता है। High speed, high starting torque, low low speed में हाई स्टार्टिंग टॉर्क ये देता है मोटर को, जब इसमें हम लोग सेट करेंगे तो। जनरली हम लोग मोटर चलाते हैं तो V by F control mode में सिलेक्शन करते हैं।
अभी H seventy seven, H seventy seven हम लोग वी एफ डी में, जो वी एफ डी में कूलिंग फ़ैन रहता है उसको कंट्रोल करने के लिए ये हम लोग यूज करते हैं। कूलिंग फ़ैन रहता है उसमें, उसमें यदि हम लोग ज़ीरो डालेंगे तो ये, और जब हम लोग पावर ऑन करेंगे तो ये फ़ैन कंटिन्यू चलेगा। यदि इसमें एक प्रोग्रामिंग करेंगे तो on when run command give, मतलब एक डालेंगे तो जब हम वी एफ डी में ऑन कमांड देंगे तब वो फैन चलेगा कूलिंग के लिए। ओके, लास्ट प्रोग्रामिंग है H ninety three. H ninety three का मतलब क्या है, इसमें हम लोग पैरामीटर इनिशियलाइजेशन, इसका मतलब है जब हम लोग फैक्ट्री रीसेट में वी एफ डी को लेके जाते हैं, फैक्ट्री रीसेट में, फिर हम लोग ये प्रोग्रामिंग सेट करते हैं। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों।